नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में इन दिनों शिक्षा विभाग काफी ज्यादा चर्चाओं में बना हुआ है। K K Pathak के लगातार फरमान को लेकर हो या फिर उनके विवाद को लेकर। वहीं bihar के मुखिया नीतीश कुमार ने K K Pathak और bihar शिक्षा विभाग के मंत्री Prof.Chandrashekhar को एक साथ बुलाया है। आपको बताते चलें कि bihar का शिक्षा विभाग इन दिनों लगातार सुर्खियों में है। शिक्षा विभाग और राजभवन के बीच का विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा। वहीं इस मामले में सीएम नीतीश कुमार ने शिक्षा मंत्री Prof.Chandrashekhar को गुरुवार मुलाकात करने के लिए बुलाए। साथ ही साथ मिली जानकारी के अनुसार शिक्षा मंत्री मुख्यमंत्री के आवास पर जाकर सीएम नीतीश से मुलाकात की। बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K K Pathak भी मुख्यमंत्री के उनके आवास पर जाकर मुलाकात की है। दरअसल हाल के दिनों में शिक्षा विभाग और राजभवन में चल रहे तनातनी के बीच ये मुलाकात अहम बताई जा रही है। अनुमान लगाया जा रहा है कि राज्यपाल के कड़े तेवर के बाद सरकार हरकत में आई है। गौरतलब हो कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K K Pathak पर मंगलवार को राज्यपाल विश्वनाथ अर्लेकर ने हमला किया था। उन्होंने शिक्षा दिवस पर patna विश्वविद्यालय में आयोजित कार्यक्रम में राजभवन और मुख्यमंत्री के बीच तनाव की खबरें को सिरे से नकारते हुए कहा कि सीएम नीतीश कुमार से उनका कोई टकराव नहीं। इसी दौरान उन्होंने K K Pathak के निशाने पर लिया और उन्हें जमकर सुनाया। जहां एक ओर उन्होंने कहा है कि एक अधिकारी द्वारा कुल कुलाधिपति की ऑटोनॉमी पर सवाल उठाया जाता है, एक सेक्रेटरी को इतना साहस कैसे हो गया है, इसको लेकर सोचने की जरूरत है। दरअसल पिछले दिनों कुलपतियों के कामकाज में दखल दिए जाने के बाद K K Pathak के आदेश को राजभवन ने निरस्त करने की बात कही थी। साथ ही साथ bihar की शिक्षा व्यवस्था को लेकर भी राज्यपाल ने bihar सरकार को जमकर सुनाया। उन्होंने कहा 30-40 स्टूडेंट के पीछे एक शिक्षक की जरूरत होती है, लेकिन हम कितने शिक्षक दे रहे हैं। patna विश्वविद्यालय ही नहीं, हमारे सभी विश्वविद्यालयों का स्तर बढ़ना चाहिए। जहां एक तरफ 5 सितंबर शिक्षक दिवस के मौके पर patna विश्वविद्यालय में राज्यपाल और नीतीश कुमार आमने सामने थे। नीतीश कुमार के साथ उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि मुझे इस सरकार से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इशारों इशारों में उन्होंने K K Pathak को लेकर कई बड़ी बातें कही। तो उन्होंने कहा था कि एक अधिकारी आया है और वो राजभवन पर सवाल उठा रहा है, उसे ये किसने हक दिया है। सबको बता दें चलें कि कल गुरुवार के दिन bihar शिक्षा विभाग के मंत्री Prof.Chandrashekhar और जो खबरों से निकलकर सामने आ रही है बातें, उसमें ये भी कहा जा रहा है कि bihar शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K K Pathak दोनों से नीतीश कुमार ने मुलाकात की है। फिलहाल कल इस खबर में इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहें News4Nation.